नमस्कार साथियों पार्लेमेंट का विशेश रतर अभी खतम हुआ है और इस विशेश रतर में जो मुद्दे आए हैं उस पर राहूल गांदी जी आपको संबोधित करेंगे उसके बाद कुछ सवाल लेंगे मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि यह सवाल सिर्फ विशेश शतर तक ही सीमित रखा जाए राहूल गांदी जी थैंक यू जी राम जी कुछ दिन पहले पार्लेमेंट का स्पेशल सेशन अनाउंस हुआ और काफी फैन फेर से पुरानी पारलेमेंट बिल्डिंग से नई पारलेमेंट बिल्डिंग में ट्रांजिशन हुआ वह अची बात है और में फोकश स्पेशल सेशन का पहले तो मालम नहीं था यह स्पेशल सेशन क्यूं हो रहा है speculation काफी हुआ और फिर पता लगा कि इसका main focus महिला आरक्षन है उसके बाद महिला आरक्षन तो बड़ी अच्छी चीज है उसके बाद ये दो clauses इसमें दो footnotes हमें मिले एक की महिला आरक्षन करने से महिला आरक्षन देने से पहले हमें census करना पड़ेगा और दूसरा delimitation करना पड़ेगा और इन दोनों चीजों को करने के लिए बहुत साल लगेंगे सच्चाई ये है कि महिला आरक्षन को आज किया जा सकता है 33% आज जो seats हैं लोग सभा में, विदान सभा में वो महिलाओं को दी जा सकते हैं, कोई complicated मामला नहीं है मगर सरकार वो नहीं करना चाती है सरकार ने ये देश के सामने रग दिया है मगर reality है कि implement आज से 10 साल बाद होगा ये भी नहीं मालूम कि होगा या नहीं होगा तो एक प्रकार से ये distraction tactic है, diversion tactic है diversion किस चीज़ से हो रहा है diversion OBC census से हो रहा है मैंने पार्लिमंट में सिर्फ एक institution के बारे में बात के वो जो हिंदुस्तान की सरकार का center है, core है जो हिंदुस्तान की सरकार को चलाता है cabinet secretary and secretaries और उसमें मैंने एक छोटा सा सवाल पूछा प्रधान मंत्री कहते हैं कि वो OBC के लिए बहुत काम कर रहे है अगर प्रधान मंत्री इतना काम कर रहे है तो नब्बे में से नब्बे लोगों में से सिर्फ तीन लोग OBC community से क्यों है, पहला सवाल दूसरा सवाल मैंने यही अनालिस अनालिसिस बजट को देखके कि यह पूरा हिंदुस्तान का बजट क्या है और यह जो OBC officers हैं यह इस बजट में से कितना कंट्रोल कर रहे हैं और क्या कंट्रोल कर रहे हैं आदिवासी क्या कंट्रोल कर रहे हैं, दलित क्या कंट्रोल कर रहे हैं, OBC हिंदुस्तान के 5% बजट को कंट्रोल कर रहा है, OBC आफिसर्स, तो मुझे बात समझ नहीं आ रही है, प्रधान मंत्री हर रोज OBC के बात करते हैं, OBC प्राइड के बात करते हैं, मगर OBC के लिए किया किया, अब जब मैंने यह बात बोली, उनका रिस्पॉंस बड़ा इंट्रिस्टिंग है, वो कहते हैं कि लोग सभा में हमारा रेप्रेजेंटेशन है, लोग सभा में क्या लेना देना है,